आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बाइनेंस से ट्रस्ट वॉलेट में अपने यूएसडीटी, बिटकॉइन, इथीरियम या कोई भी कॉइन कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आपको कौन सा नेटवर्क सिलेक्ट करना होगा और ट्रस्ट वॉलेट में आप वो कॉइन एक्टिव कैसे करेंगे। हेलो गाइस, मेरा नाम बख्तियार है, आप देख रहे हैं Mr Technie. प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था आप बाइनेंस से बाइनेंस अपने यूएसडीटी या कोई भी कॉइन कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी फ्री। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बाइनेंस से ट्रस्ट वॉलेट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये वीडियो आप एंड तक देखें और कोई भी इसमें स्टेप मिस ना करें, क्योंकि अगर स्टेप आप मिस करेंगे, कोई भी गलती करेंगे तो वो ट्रांसफर नहीं होंगे और आपके पैसे जो है वो मिसप्लेस्ड हो जाएंगे, किसी गलत नेटवर्क में चले जाएंगे। तो ये वीडियो आप पूरी देखें। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन प्रेस कर लें ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। तो ये बाइनेंस की एप्लीकेशन मैंने अपने पास ओपन कर ली है। यहाँ पर आपको आना होगा वॉलेट में और स्पॉट में, क्योंकि आपके जितने भी फंड्स होते हैं ये स्पॉट में पड़े होते हैं और यहीं से आप विड्रा कर सकते हैं और डिपॉजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको स्पॉट पे क्लिक करना है और स्पॉट में आने के बाद आप कौन सा कॉइन ट्रांसफ़र कर सकते हैं जिसमें आपके पास पैसे पड़े हों। जैसे मेरे पास ये सारे कॉइन हैं, तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास डोज कॉइन है। अगर डोज कॉइन को मैं यहाँ पे विड्रा करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मुझे विड्रा करना होगा। विड्रा का मतलब होता है मैं किसी और जगह पे इसको भेज रहा हूँ, और डिपॉजिट का मतलब होता है कि मैं किसी और जगह से यहाँ पे ला रहा हूँ। ठीक है, तो मैं बैक करता हूँ। तो यहाँ से मैं ट्रांसफ़र करूँगा यूएसडीटी। ठीक है, यहाँ पे 31 यूएसडीटी मेरे पास पड़े हुए, यहाँ से 30 यूएसडीटी मैं भेजूंगा अपने ट्रस्ट वॉलेट में। तो यहाँ पे करते हैं विड्रॉ और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है सेंड विया क्रिप्टो नेटवर्क। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एड्रेस देना है। तो एड्रेस के लिए सबसे पहले मैं जाता हूँ ट्रस्ट वॉलेट की एप्लीकेशन पे, वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि एड्रेस कैसे कॉपी करना है, कहाँ से निकालना है। तो ये मेरा ट्रस्ट वॉलेट का अकाउंट है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको यूएसडीटी कहीं पे भी नहीं दिख रहा होगा और मैं यहाँ पे यूएसडीटी ही ट्रांसफ़र करना चाह रहा हूँ। तो उसके लिए आपको टॉप राइट पे जाना है और यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, और यहाँ पे आपको टाइप करना है यूएसडीटी, या आप बिटकॉइन करें तो बिटकॉइन लिखें, एमडीटी करें तो एमडीटी लिखें, जो भी कॉइन आप ट्रांसफ़र करें वो आपको यहाँ पे लिखना है। और जैसे ही आप लिखेंगे तो देखिए आपके पास बहुत सारे यूएसडीटी आ गए और उनके राइट साइड पे देखें नेटवर्क लिखा हुआ है, TRC20, ERC20, BEP20 और भी काफ़ी सारे यहाँ पे अवेलेबल है। तो हम जो ट्रांसफ़र करेंगे वो करेंगे BEP20, जो बाइनेंस स्मार्ट चेन का अपना नेटवर्क है। तो हम वही यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, उसकी फ़ीस भी सबसे ज़्यादा कम है। तो मैं यहाँ पे करूँगा BEP20। ठीक है, TRC20 active है मेरे पास, मगर वो मुझे नहीं करना, मुझे यहाँ पे BEP20 करना है। तो यहाँ पे बैक आ जाते हैं, यहाँ पे मैंने एक्टिव कर दिया और अब यहाँ पे देखें BEP20 आपको मिल जाएगा। ये देखें USDT BEP20, ये यहाँ पे मेरा एक्टिव हो गया। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे रिसीव करना है।
अब यहाँ पे आपको करना है रिसीव, रिसीव में आके इसको कर दे कॉपी, और यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है वो भी आप पढ़ ले, send only tether USD BP twenty to this address. Okay, ठीक है, हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया। वापस आ गए यहाँ पे बाइनेंस की एप्लीकेशन पे। बाइनेंस की एप्लीकेशन पे आपको ये यहाँ पे पेस्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे नेटवर्क सेलेक्ट करना है। तो ये सबसे मेन पार्ट है यहाँ पे आप नेटवर्क कौन सा सिलेक्ट कर रहे हैं। तो ये देखें यहाँ पे काफ़ी सारे नेटवर्क आ गए। तो वहाँ पे क्या लिखा था, आपको सिर्फ B E P twenty E यहाँ पे सेंड करना है और हम भी यहाँ पे वही सिलेक्ट करेंगे। और उसकी फ़ी देखें zero point two nine U S D हमें लगेगी। टाइम लगा हुआ है कि पाँच मिनट तक लग सकते हैं, मगर अमूमन उससे पहले ये आ जाते हैं। कितने ट्रांसफ़र करने हैं, मैं इसको बोलता हूँ मैं तीस करने हैं, ठीक है। सेंड फ्रॉम स्पॉट और फंडिंग वॉलेट, ठीक है, दोनों यहाँ पे सिलेक्टेड है। और यहाँ पे आपको क्लिक करना है विड्रॉवल पे। उसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्मेशन के लिए पेज आएगा और मैं इसको यहाँ पे करता हूँ कंफर्म। सिक्योरिटी वेरिफिकेशन, मैंने अपना थंब लगाया हुआ है, हो सकता है आपके पास ईमेल आए या कोड आए, उसको आप वेरीफाई करना होगा, फिर आगे स्क्रीन पे मूव करना होगा। अब यहाँ पे ये दिखा रहा है विड्रॉल प्रोसेसिंग। अब यहाँ पे एक से दो मिनट लगेंगे, उसके दौरान ये मेरे ट्रस्ट वॉलेट में आ जाएंगे। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो तब तक वो आप कर लें। तो ये देखें एक मिनट में भी नहीं गुजरा और यहाँ पे विड्रॉवल सक्सेसफुल हो गया। अब चलते हैं ट्रस्ट वॉलेट के एप्लीकेशन पे और वहाँ पे चेक करते हैं कि ये पैसे मुझे रिसीव हुए हैं या नहीं हुए। तो मैं जाता हूँ अपने ट्रस्ट वॉलेट पे, इसको बैक करते हैं, सिक्योरिटी, इसको बैक करते हैं, उसको रिफ्रेश करते हैं। तो ये देखें twenty nine point seven one dollar मेरे पास आ गए और ज़ीरो पॉइंट टू नाइन जो थी वो ट्रांसफ़र की फ़ीस थी। तो ये देखें इजीली ट्रांसफ़र हो गए और तकरीबन एक से दो मिनट में यहाँ पे ट्रांसफ़र हो गए। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप वापस ट्रस्ट वॉलेट से अपने बाइनेंस अकाउंट में कैसे भेज सकते हैं। तो ये वीडियो आप पूरी देखें। तो अब ट्रस्ट वॉलेट से बाइनेंस पे ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा बाइनेंस पे, ठीक है। यहाँ पे मैं बाइनेंस पे आ गया, ठीक है। यहाँ पे मैं स्पॉट पे आ गया और यहाँ पे आप सिलेक्ट करें यूएसडीटी जो मैं यहाँ पे रिसीव करना चाह रहा हूँ। तो पहले हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, विदड्रा कर रहे थे, अब हम डिपॉजिट करेंगे। डिपॉजिट में आके अब डिपॉजिट आप कौन से नेटवर्क से कर रहे हैं वही नेटवर्क आप सिलेक्ट करें, क्योंकि आपके पास जो ट्रस्ट वॉलेट में पड़े हुए हैं वो भी बी पी ट्वेंटी में पड़े हुए हैं, तो यहाँ पे आप रिसीव करने के लिए भी बी पी ट्वेंटी सिलेक्ट करें, ठीक है। उसके बाद ये वॉलेट एड्रेस आपके पास आ गया, इसको कॉपी करना है और नेटवर्क को एक बार दोबारा देख लें कि बी पी ट्वेंटी ही होना चाहिए, जो कि वही है। तो वापस आप आ जाएँ, कॉपी कर लिया। अब आ जाते हैं ट्रस्ट वॉलेट की एप्लीकेशन पे और ट्रस्ट वॉलेट में अब आपको यहाँ पे करना है सेंड, ठीक है। सेंड में क्या करना है, सबसे पहले आपको एड्रेस डालना है और आप यहाँ से आप कितने ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ से ट्वेंटी नाइन करना चाह रहा हूँ और यहाँ पे आप कर लें कंटिन्यू। अब ये देखें यहाँ पे सारी चीज़ें आ रही हैं, asset B P twenty U S D T from, ये मेरा वॉलेट है, मल्टीपल आप वॉलेट भी बना सकते हैं, ट्रू ये एड्रेस आ गया और नेटवर्क फी zero point zero four dollar आपको यहाँ पे लगेगी, जो कि बी एन बी आपके पास थोड़े से होने चाहिए ट्रस्ट वॉलेट में, वो कन्वर्ट होकर यू एस डी टी में यहाँ पे आपको फीस लगती है। तो मैं इसको करता हूँ कन्फर्म।
और इसको वेरीफाई कर देते हैं। अब यहाँ पे देखें ट्रांसफ़र का आ गया, तो स्टेटस जो यहाँ पे इसका शो कर रहा है वो भी पेंडिंग में शो कर रहा है। तो वही यहाँ पे एक से पाँच मिनट तक लगेंगे और आपके बाइनेंस के अकाउंट में ये पैसे आ जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं और फिर देखते हैं अपना बाइनेंस का अकाउंट। तो ये देखें मुझे एक ही मिनट के अंदर यहाँ पे कंप्लीटेड दिखा रहा है। तो अब बाइनेंस के एप्लीकेशन में जाके चेक करते हैं। इसको यहाँ पे बैक करते हैं और इसको यहाँ पे रिफ़्रेश करते हैं। ये रिफ़्रेश यहाँ से नहीं हो रहा तो मैं बैक जाके वापस आता हूँ। तो ये देखिए ट्रस्ट वॉलेट से ट्वेंटी नाइन डॉलर मेरे पास आ गए। यहाँ पे आप डिपॉजिट का देख सकते हैं। तो ये ट्रस्ट वॉलेट से वापस बाइनेंस पे भी आ गए। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि आप बाइनेंस से आप ट्रस्ट वॉलेट में और ट्रस्ट वॉलेट से बाइनेंस में कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।